अरब देशों के मुख्य खाद्यों में से एक मुख्य खाद्य खजूर है। तो हमारे देश के अंदर भी खजूर को बहुत ही पौष्टिकतापूर्ण ढंग से, बहुत ही सूचीपूर्ण ढंग से फल का सेवन किया जाता है। जिनको कफ की बीमारी है, जो भयानक कफ से पीड़ित है, जिनको बार बार बलगम की शिकायत होती है, उन लोगों के लिए खजूर एक कफ निसारक और बहुत ही गुणकारी और बहुत ही अच्छा है। तो अगर आपको खजूर का उपयोग कफ ठीक करने के लिए, बलगम की समस्या ख़त्म करने के लिए उपयोग करना है तो उसके लिए 15 से 20 खजूर के बीज निकाल लें और दूध में खजूर को डाल दें और धीरे धीरे उसको पकाएं। थोड़ा सा दूध गाढ़ा हो जाए तो उसको आग से हटा दें। उसके बाद जितना दूध हजम हो जाए उतने दूध का सेवन करें। अगर छोटा बच्चा हो तो थोड़ा सा कम दूध का सेवन करें। यह बहुत ही अत्यंत कफ निसारक है, बलगम को कम करता है और खजूर अत्यंत पौष्टिक है और यह कब्ज की समस्या को रोकता है, ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करता है तथा दिमाग की शक्ति को बढ़ाता है। और शायद बहुत कम लोगों को यह पता होगा कि खजूर जो है वह प्रोस्टेट की बीमारी को ठीक करने में सहयोग करता है। जिनको प्रोस्टेट की समस्या है या जिनको मूत्र संबंधित रोग है और उनको किडनी में प्रॉब्लम होने जैसी समस्या है तो प्रारंभ में चार से पाँच खजूर का ही सेवन कर सकते हैं। और गर्मी के समय में चार से पाँच खजूर को रात में पानी में भिगो दें और उसका बीज हटाकर खजूर को चबा कर के खाएं तो उसकी जो उष्णता है, उसकी जो गर्मी है वह ख़त्म हो जाती है और उसकी पौष्टिकता बरकरार रहती है। तो आप गर्मी में खजूर को भिगोकर सर्दी में पकाकर khajoor ka sevan कर सकते हैं तो आपको बहुत से लाभ मिलते हैं। जैसे आपके हेल्थ में सुधार करता है, बवासीर की समस्या को कम करता है, हेल्दी प्रेगनेंसी को सपोर्ट करता है, साथ ही आपकी त्वचा तथा बालों के लिए बेस्ट होता है ये फल। तो आपको भी आज से शुरू कर देनी चाहिए खजूर का सेवन। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब तथा बेल आइकन को प्रेस करें। साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।